तो बटा हम दो तो बटा हम लोगों ने जो है यहाँ पर पिछली क्लास में कुछ कोशन देखे थे क्यूबिक के रूट से रेलेटर हम लोग ठोड़ा सा और अभी बटा आगे बढ़ेंगे अच्छा बटा यह बता यह पहले मुझे आप लोगों में इन एक्वालिटी जो है वो बटा कितने लोगों को आती है पहले से स्वॉल्ट कर दी आती है अच्छा और किसे आती है मेरा मतलब यह पर जैसे मानलों के आप लोगों के पास क्वाडिटिक है जिसे मानलों यह है मैंने बोला इस क्वाडिटिक को सॉल्व करो मतलब एक्स की वाल्यू बताओ तो बटा आप ऐसे पैक्टराइज करते हो फिर आप इनको जिरो के एकवल करते हो ऐसे ही मानली जै मैं आपसे बोलूँ के इसको सॉल्व करके बताईए या फिर इसको सॉल्व करके बताईए या फिर इसको सॉल्व करके बताईए समझने हैं बटा यह से प्राष यह से लłगए लं बीग lumière भदने लेग री um बीग अ तो तो आप आप अप जैसे हम दो लोगों नहीं दो बडार था कि हमको आती भिटा बाकी को नहीं आती ना इनेक्विडिटी तो मैं काम करता हूं इनेकुरिटी इसलोफ कर नहींound 210 बताता हूं क्यू कि अब ही दक आपको को नहीं ले मैक्सिम लोग उनको देखिए Days कि इन इक्वेलिटी का मतलब हैडिंग डाले ना इन इक्वेलिटी का मतलब वही है जो मैं भी बता रहा था कि जैसे यह आपको इकवल टू-0 इक्वेशन तो सॉल्व करना आता है लेकिन रहें है मैं इसको कैसे हो में तो देखते में तो इन एक्वेलिटी में क्या होता है जबभी कोई आपके पास कुछ भी लिखा है जैसे माल लिज्ये मेरे पास ऐसा लिखा हुआ है कि इसको सॉल्व गरो तो पहले हम क्या करते हैं सब कुछ लेफ्ट में लाते हैं बताब राइट साइड में बना जो सब लाइट पर पिछ भी मत छोड़ो उसके बाद बैटा प्राइज करो है कि हमने जब प्राइज किया ऐसे आ गया जब आपने प्राइज कर लिया तो आप सारे फैक्टर्स को पकड़ पकड़ के इक्वल टू जीरो करो कि आप एकक्स की बाली आएगी अब गर्त प्राइज के बाल्य को पता है कि माइनश वन पहले आएगा शिक्स बाद में आएगा है विस के बाद क्या करें आप ऐसे राइट पर कोर्नर से शुरू करें इधर ग्राफ बनाना और जो भी सबसे पास में वैलियू हो उस पर पहुंच जाए पहुंच गए अब बिटा क्या करें अब आप ऐसे करके अब आप यह देखें जिस पर खड़ें जिस वाल्यूम पर आगर आप खड़े हैं उस वाले फैक्टर की पावर कितनी है उस वाले अगर और पाबर है तो side change करके आगे बढ़े जैसे 6 पे में खड़ा था तो यह 6 जिस फैक्टर से आया है X-6 से उसकी पाबर बटा ओन है तो मतलब क्या करेंगे इसको cross करने के लिए side change करेंगे और आगे बढ़ेंगे तो उपर थे हम side change करके नीचे आगे और बटा आगे बढ़ेंगे इस फैक्टर की पाबर भी कितनी यह बटा ओड है ओड में करते हैं side change और आगे बढ़ेंगे नीचे है तो उपर जाए और आगे बढ़ें आगे बढ़ेंगे कोई है नहीं तो हमें रूप गए यह माइनस इंफिनेट ही यह बटा इंफिनेट है ठीक है अब देखिए आगे इसने बोला था मुझे एक इस मस्ट भी less than 3 इना less than जीरो बोला था ध्vyक्राइट दो जब आपने Californiaada इस टाइम पर आपने टीए ոपिंस ताइम पर देखना कुछ चाइं का कौछ लेटे लेस्त दिख रहा है लेस्तेट का मतलब होता है लेटब किसी की भी जब कोई ग्राफ बनता है तो में तो एक्सके नीचे वाली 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 बैलिटिव समझी जाती है तो मुझसे बोला गया था के लेट तो इसका ग्राफ एक्स एक्स के नीचे है इसका ग्राफ के नीचे है बिटा यह है नीचे कहां से कहां तक माइनस बन से 6 तक तो मतलब X की जो बाल्यू है वो पटा माइनस बन से 6 तक होगी X बलोंग्स टू माइनस बन को माइनस तो यह पटा हमारा एंसर होगी तो शायद आप जो है पटा समझने लग गए होगे कि हमें किस तरह से इनेक्विलिटी शॉल्प करनी होते हैं यह एक बेसिक इनेक्विलिटी है ना कि सब को लेप्ट में लाओ फैक्टराइज करो हर एक फैक्टर को इक्वल टू जीरो करो एक्स की जो बैल्यू जाएं उनको नंबर लाइन पर मार्क करो और फिर लेस देन और ग्रट देन जीरो के हिसाब से उपर या नीचे का ग्राफ मार्क कर दो ग्रट देन था तो उपर वाला मार्क कर देते और लिख देते के एक्स कहां से कहां जा रहा है उसमें ठीक है अगर कुछ लोग नए होंगे इसलिए मुझे पताना पड़ रहा है कर लीजिए नोट है ना जिसको जो नहीं आती थी कुछ और भी देखते हैं पर इसमें कि अब हम जो पॉर्शन आगे पढ़ने वाले हैं तो यह समझ लीजिए कि आगे जितना भी पॉर्शन को आड़िक का बचा है तो उस सब में हर पॉर्शन में इनकुलिटी जोगी धियांद रखना इसलिए जगासे भी बात अगर इसमें समझेन ना रही हो ना इसलिए ना इनकुलिटी में तो मुंस्त तुरंथ पूश्पनों बचाना अभी और भी बाते हैं बताने वालाओं वह से इस रएलेटर को देए सब्सक्राइब कर दो जाए कि जिसकी इस फेक्टर की अगर और पावर तो साइट चेंज करके मूव करते हैं यह एक बार बता दीगी पहले आप इसको नोट कर लें अगले कोश्चन में दिखा हुआ इसको डिटेल में बटाया इस ताकि आपको बेसिक स्ट्प्स तिहांद रहें मैं अभी बहुत सिस्ट कि अ बट़ ठीड करते हैं यह लाओ करों यह लंगा गचित प्रॉनी 9 लगसे हैं लगसे लगसे ही जड़ादे लगसे हैं जड़ादे हैं? लिख लिया देखिए बिटा मैं इनी को step by step लिखवा रहा हूं फिर ना देखिए जिसको मतलब जड़ा साभी confusion है नहीं steps के बाद clear हो जाएगा मैं कोई भी step कोई भी इसमें पॉइंट फ्रोगा नहीं है न सारी चीज़ें अपने बेसिक इस्ट्रक्चर देख लिए उसका कैसे इनेकुलिटी को एक प्रोसीड करते हैं सॉल्व करते हुए जैसे step बन क्या हुआ बेटा हमारे पास यह इनेकुलिटी सॉल्व करने के इस्ट्रक्चर ध्यान दखना है न इस्ट्रक्चर बन क्या था सबको left में लाते थे तो मैं ऐसे बोल तू सबको left में लाओगे तो right side में 0 बन जाएगा न तो यहां मैं लिख देता हूँ के make 0 on right side अच्छा यहां एक थोड़ा सा confusion क्या होता है कुछ बच्चों को जैसे मान लीज़े यह question कई बार थोड़ा सा और बड़ा सा दिखा जैसे x upon x plus 3 less than 1 तो बच्चे क्या करते हैं तो cross multiply भी कर लेते हैं कई बार ऐसे है ना नहीं कुछ cross multiply नहीं करना सिर्फ plus minus करके ही आप left में लाएंगे सब कुछ ऐसे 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 सही है नहीं बटा cross multiply नहीं होगा तो मैं हलिक देता हूँ कि सब कुछ left में तो लाता है right में 0 बनाना है लेकिन अब bracket में लिख रहा हूँ never cross multiply never cross multiply ठीक है बटा अच्छा अच्छा नोर्मली plus minus करके left में लाएं cross multiply करके कुछ लाएंगे जब राइट साइड में 0 बन गया जब राइट साइड में बटा 0 बन गया और आगे देखते हैं जैसे माल लीजी ये question था हम सब को left में ले आए राइट साइड में 0 बन गया तो आप जो भी कुछ left में लिखा है सबको merge कर लो सबको merge कर लो मतलब single numerator और single denominator दिखना चलिए ऐसे ऐसा ना हो कि यह अलक्तम दिख रहा है यह अलक्तम दिख रहा है नहीं सबको merge करके single numerator single denominator बनालो make single numerator and denominator in left hand side चीक्वाशा जीशे बन गया अब क्या करेंगे आप है अधर यह अधर को kell इसको क्या कर दें इसको जैसे आपने हैं क्या क्या किया प्यक्तरी कि यह है अगर ही quadratic होती तो आप factor करते इसके तो आप सब को left में लाएंगे और factorize कर लेंगे जैसे आप previous वाले में देख लीजे सब कुछ left में लाए यह आ गया अब इसको आपने क्या क्या factorize कर लिया सही है अब factor को zero तो करना है आगे जाके लेकिन इस time पर मैं कुछ बाते बताता कि मालों ऐसे दिख रहा है quantity का मालों ऐसा दिख रहा है सब कुछ left में लाए सबको मर्च किया ऐसा दिख गया तो बिटा आपको factorize करना था चलिए को आप factorize कर देंगे लेकिन कभी आपको ऐसा दिखे न प्रोड़क्ट में यहां प्रोड़क्ट में कि प्रोड़क्ट में अगर कोई एक positive quantity लेखी हूँ दिखे जिसका guarantee हो कि वो एक पक्का एक positive value देने वाली है तो उसे सीधे वहां से ignore करते हैं उसको वहां से हटा दें मतल कि इफ वी हैव कि एनी कि पोजिटिव कॉंटिटिटी है कि इन प्रोड़क्ट में और लेफ्ट हैंड साइड देन इग्नोर इंट मतलब को वहां से कायब करते हैं सीधे काड़ से अब आप बोलेंगे बिटा मुझे कि सर निगेटिव दिखे तो क्या करें तो निगेटिव अगर दिखे तो पहले उसको पोजिटिव बनाए और तब इग्नोर कर दे जैसे मान लीजिए यह माइनस थ्री लिखा होता है या प्रोड़क्ट में अब तो इसे इग्नोर कर नहीं सकते तो इस केस में क्या करते हैं दोनों साइड में से माइनस बन का मुल्टिप्लाइ करेंगे तो इनेकुरिटी बेटा से रिवर्स हो जाती है तो यह माइनस माइनस थ्री मुल्टिप्लाइ हुए क्या बन गया स्क्रीप अब इसको बिद्वर करतेंगे तो मैं यहां बहु बात भी लिक देता हूं कि कि वाइल ऍ पृप्ट ग्या स्थ meow न न करिव एोच्ट्य वे जुऑ है वुद्वराज रिफ खरता हैश्ई church पनीविकर बिद्वर्ट मेक इट पॉजटिव एंड इगनोर या सीधह में काम और कर सकता हूं मैं यह भी बोल सकता हूं यह को हमें पता है कि नेगेटिव कॉंटिटीटी यह पहले माइनस बन का मिल्टिप्लाई कर आओगे पॉजटिटिव बनेगी माइनस में का मिल्टिप्लाई कर आओगे दोनों साइट में तो इनेगेटिटी रिवर्स हो जाएगी तो क्यों ना मैं सीधे ऐसे बोलतू कि अगर नेगेटिव कॉंटिटी कोई प्रोड़क्ट में है लेफ्ट हैंड साइट के देन इगनोर इट इगनोर इट एट और रिवर मतलब जैसे मान लीजए माइनस थ्री एंक इसको इगनोर कर देंटें और ग्रेटर दैन है तो लेस्दन करदें और लेस्दन है तो इसे यह समझ माया जब हम किसी नेक्पिलिटी को स्वाल्व कर रहे हैं पैक्ट्राईज कर रहे हैं उसके मल्टिप्लाई में कोई अब प्रेटर को होके पहुँच चुके औप यहां पहुच चुके होगे और जो बाल्यू आएंगी उनको यहां नंबला इन पर मार्क करेंगे step 4 हमारे पास एक्वेट all the linear factors with 0 and mark the values of x on the number line चेक है बटा बात समझ मारी है तो मतलब आपको यह करना है जो आपने step number 3 बताए था quadratic में भी follow कर सकते हैं कि quadratic में हम कैसे पता करने कि कोई positive और negative आपको क्वेट को भी ignore करना है बेलकुल करेंगे देखिए देखिए मैं बताता हूँ यह मैंने एक general बात लिखा दी कि आपको पता लगया कि कोई quantity positive है तो आप उसको ignore कर रहे हैं पता लगया negative है तो उसको ignore कर रहे हैं लेकिन reverse कर दे रहे हैं अब यह कैसे और काम आ सकता है बहुत सुन देखिए मान लिजिए steps में बाद में आ जाओगा मान लिजिए आपके पास एक question है आपके पास लिखा हुआ है कि x square प्लस x प्लस 5 यहां लिखा हुआ है बेटा x square माइनस 5x प्लस 6 less than 0 यह आपको solve करना है आप factorize करने गए मानलो आपने इसको factorize किया हो गया simple आपने मानलो इसको factorize करने गए लेकिन यह factorize नहीं हो पा रहा अगर कोई quadratic कभी factorize नहीं हो पाए तो हम उसका d check करते हैं check discriminant है हमने d check किया कितना आ गया है इसका negative तो अगर negative आ गया है इसका discriminant अब हम क्या करेंगे इसका बेटा a क्या है x square का coefficient क्या था positive d क्या है negative तो इस quadratic का graph कैसा बना होगा इसा उपर को open और x access का उपर उपर इसका मतलब x access के हमेशा उपर है इसका graph कर देंगे इसको अपनी जगा से तो सिर्फ उसके जगा बन आ गया ऐसे हो गया अब मेरा question ऐसा बन गया इसको अब फर्दर solve करेंगे समझगे बिटा तो मेरा मतलब यह है बिटा कि मैं सिर्फ यह नहीं कह रहा हूं कि constant लिखा हुआ है positive multiply में या divide में तो ही ignore करें नहीं वह variable भी हो सकता है जैसे नीचे वाला quadratic था वह variable की रम में था लेकिन हमें भी यह पता था कि यह एक positive value देगा हमें सब तो इसे भी हमने ignore कर देंगे सब्सक्राइब तो यह जो हमारा तीसरा step है यह वही कहता है कि multiply में या divide में अगर कोई positive quantity लिखी हुई है चाहे वो variable की form में हो चाहे वो constant की form में हो उसको बही पर ignore कर देंगे सही है negative quantity हो हमेशा के लिए negative हो तो भी उसे ignore कर दें लेकिन inequality को reverse कर देंगे मानली जी आपने ignore बगएरा करके बच्चे कुछे factors आपके पास कुछ आये आपने उनको equal to zero किया फिर उनको number line पर mark किया मानली जी number line पर आ गए आपके कुछ values अब आप क्या करते हैं देखी आगे जैसे मानली जी यह number line है और यह ऐसे two, three, four, five ऐसे कुछ number आ चुके आपके पास और मानली जी question factorize करके कुछ ऐसे आया आप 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 क्या करेंगे है यहां तक हम पहुच गया थे step और तक मैंने बोला था नम फैक्टर करने के बाद उनको इकुल टू जीरो पर आगे number line पर ले आए आप number line पर भी ले आए थे step four तक अब क्या करेंगे हमेशा right upper corner से graph start करें और ऐसे पहुच जाए हमेशा right upper corner से graph start करें और near rest value पहुच जाए जो right side से near rest होती हो पहुच गए मैंना लिख देता हूं start floating graph from right upper corner ठीक है और देखें एंड मोग दू nearest value या मोग दू right most value अब आप किसी एक value पर पहुच चुके अब इस value को क्रोस कैसे करना है वो देखना है ठीक है देखें इस value को बेटा क्रोस कैसे करना है वो सुनिए जिस value पर आप खड़े हैं आप उस factor की power देखें मैं अलग से लिख देता हूं इसी step में to cross the value if power of factor x minus alpha मैं बता रहा हूं कि मनलों यह alpha हो पांच को में अलफा मन लिया alpha value को क्रोस कैसे करेंगे 5 को क्रोस कैसे करेंगे if power of factor x minus alpha is order then change this side and move to next value चेक है बता और अगर if power of that factor x minus alpha is even then then without changing this side move to next value अब बात को समझ रहें मेरा मतलब यह है कि मालनों मैं 5 पर खड़ा हूं तो x minus 5 वाले factor पर पहुंचिए x minus 5 वाला factor को नहीं यह जहां से यह 5 आया उस पर पहुंचिए उसकी power क्या है code उसकी power code है तो अब हम कैसे करेंगे side change करेंगे और आगे बढ़ेंगे हम उपर थे अब हम क्या करेंगे हम उपर थे तो अब हम क्या करेंगे नीचे आ जाएंगे और आगे बढ़ेंगे तो नीचे आये और आगली value पे पहुंच रहे हैं अब मैं 4 पे खड़ा हुआ हूँ तो बिटा अब आप 4 वाले factor पे पहुंच यह 4 जिससे आया है 4 आया था इस वाले से तो 4 जिस factor से आया उसकी power कितनी है even और even में इसने लिखा हुआ है कि without changing side move to next value तो इसकी power even है x-4 की power even है इसलिए बिना side change की आगे बढ़े तो बिटा side change अब हम नहीं गवे नीचे है हम नीचे वाली side में है x के x के तो हम नीचे ही रहते हुए आगे बढ़ेंगे समझ गए even में और और रोड में क्या difference है power में जिस side में है उसी side में फिर आगे हो चले जाएंगे अगे even power है तो ठीक है और देखते हैं अब हम इसका पूंचे बटा 3 पर है 3 कहां से आया x-3 factor से x-3 की total power कितनी x-3 की powers कितनी है 3 ऊपर वाली और नीचे वाली सारी मिला जुला के total तब बताएंगे तो टू और वन थ्री काट के नहीं बताएंगे एड करके बताएंगे उपर नीचे की ठीक है तो थ्री पावर है इसकी 3 वाले की तो ओड पावर है जहां से 3 आया उस factor की ओड पावर है तो side change करो और आगे बढ़ेंगे तो वाले को देखते हैं तो जिससे आया उसकी पावर क्या है और 3 पावर है फिर से side change करेंगे और आगे बढ़ेंगे अब इसने क्या गोना था कि less than यहां तक हम पहुंच गए यह तो इन ही स्टेप से आ गया अब इस्टेप फाइड क्या इस्टेप सिक्स क्या है अब आकोर्डिंग तू कि साइन और इनेक्विडिटी कि राइट डाउन कि वाल्यू जॉप एक्स मतलब यह कि मानलों कर लेस्देन लिखा हो तो क्या करना है आपको यहां लेस्देन है तो मतलब आख सैच्स के नीचे वाले ग्राफ करना और इस ग्राफ में एक्स कहां से कहां तक है माइनस लोटी से तो टुमने तख पर पर जुली से 4 तक 4 से 5 तक तो लेस्देन है तो Leaders सैच्स वाला ग्राफ मार्क करेंगे सब्सक्राइब देखे अब देखें अभी आपको फिल नहीं हो रहा होगा यह आपको फिल घाया के बन रहेगा नहीं है तो अगर यहां greater than का sign होता तो access के उपर वाले को बार्क करते हैं अब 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 दी एक्स एक्स ठीक है तो पहले आप इन steps में कुछ बात समझ में ना आई हो पहले मुझे वो बता दें फिर बीच बीच के कुछ और important points में भी आगे लिखाने वाला इन steps में अगर कोई कहीं तो मुझे बताने पहले हैं तरी आप में लिखाए कि एक्स लॉंग स्कूट और पूरा यह मिल सकते हैं अब बात कर रहे हैं तीन से पांच नहीं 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 ले सकते फॉर पे पॉजर डिप थोड़ी है अब यह निगेटिव फॉड़ी है ने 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 चुक्क है फॉर हमारे इंटर्बल में नहीं है यह ने लिया हुआ नहीं लेकिन चार नहीं हमारे पास बेटा लेकिन अगर आप ने तीन से पांच लिए तो उसमें चार आ जाएगा है ना इसको नोट कीजिए अभी और बात लिखाने वाला हूँ अभी यह सोचिए कि अभी से बहुत सारी कुछ और एडिस्कल बात है तो अभी सामार के जीन से अभी आदोगे से अभी एड पांप बाता से लेख हुआ है यह के डिने कि ऩॉटी खुफग उने क्यों हो तुटी Norman पॎमाट, ऄस्पंच, एड़ हो जो जसे यह कंगो झाल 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 कर लेंगे तो मुझे बता देना है यह को झाल झाल चुक्य जया आक झाल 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 लुरीज थैज़? लुचे क्यों दुचिक क्यों दो अजर खुचिक क्यों दो आप हो गया बटा यह सभी का नोट हो इस तरह यह आंसर लिखा है एक बिलॉंग्स इनक्विनिटी कॉमा टू यह बता दी हां देखिए बटा यहां लेस्ट जीरो है जब इनक्विनिटी में जब आप प्राइज जब फैक्टर बन चुके थे उस ताइम पर जब आपने फैक्टर को पकड़ पकड़ के जीरो के एक फोल किया था तो उस ताइम पर आप यह कि यह तूपडे नीचे आ रहेते इसमें एक्स कहां से कहां जा रहा है वह यहां पर लिख देजिए माइनश इंफिनिटी से टू तीन से चार चार से पांच अगर यहां ग्रेटर होता ग्रेटर देन जीरों होता तो उपर बारे टूपलों को मार्क करता उनके लिए लिख ठाक्स कहां से जाए था जो फिस लिए अ कि एंगा है ठीड़ी गया नियुक्त अट ऑट अगर अगर और को देख का देखने चले आगे अब इसमें मैं कुछ और important बाते में बतानी चाहता हूँ जैसे एक तो जैसे जब हमने लिखा था कि positive quantity को ignore करें जब आप factorize करा रहे हैं मैं बोलना चाहूँगा मान लिजे आप किसी quadratic को factorize कराने जा रहे है और आप से factorize नहीं हो पारे तो आप उसका तुरंद d check करें अगर a positive और d negative आ जाए तो आप समझ जाएंगे कि उसका graph ऐसा है और आप उसे तुरंद किया कर देंगे बटा इगनोर कर दें सही है जब factorize नहों पाए तो clear है और आगे देखें देखें और आगे दूसरी बात इसको कहीं नोट कर ले न बटा स्टार मार करके के इफ इस इफ एनी कि आगे बटादीं टैस बात बला थ जो ण्या के तुर्ट अ वड़िट negative and a positive then ignore this quadratic इसको systematic ऐसे लिख लिए चाहिए और सुनिये दूसरी बात बटा ये मान लिजे आपके पास कोई भी inequality है उसमें अगर आपने दोनों साइड में negative quantity का multiply किया इफ जैसे मान लो ऐसे लिखा हुआ आपके पास दोनों तरप आपने minus का multiply कर दिया इसी negative quantity का तो बटा inequality reverse हो जाती है minus का multiply करने से inequality reverse हो जाती है ठीक है मान लिजे आपके पास ऐसे लिखा हुआ और मान लिजे किसी positive quantity का आपने multiply किया मान लो plus 3 का आपने multiply कर दिया दोनों साइड तो बटा कोई change नहीं आता inequality वैसे ही रहती है ठीक है तो यहां मैं लिख देता हूँ if any negative quantity multiplied both side then reverse the sign of inequality but if positive quantity multiplied then no change इन दोनों बातों को बटा लिख लेज़े कर देंगे क्योंकि बटा मैंने बोला हुआ है न के positive quantity multiply में लिखी हो तो इग्नोर हो जाता है क्योंकि positive quantity Rोच ठीक यहां क्यूक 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 इसको नोट कर लेंगे तो मुझे बताना फिर मारे ला पॉंट ले खापका हूं कर दो किसर दो मुझे से वे खापका हूं पो भी स्याओध कि लेखा भीजे खापका हूं ये सर चले आगे ये सर ओके देखिये मैंने आपको ये तो बता दिया ता कि अगर लेस देन हो आपको something less than करके लिखी हो inequality तो बेटा आप जो है x-axis के उपर की तरफ वाला ग्राफ ले ले अगर greater than नी अगर greater than हो तो उपर का ग्राफ ले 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 लेस देन हो तो ये नीचे वाला ग्राफ मार्क कर लें X-axis के लेकिन मैं आप बताना चाहता हूँ कि अगर less than equal to आ जाए या फिर greater than equal to आ जाए तो क्या करें साथ में equal to भी आ जाता है कोई का है न देखिए जब less than equal to या greater than equal to आ जाए तो मैं लिख देता हूँ systematic if this or this came in inequality then include the value of X where which came from the factor of numerator only इसको note करो मैं इपर question करके दिखाता हूँ करके फिर कि Honda करूम इसको करूM करुब करίνल इसको करूम झाल झाल कि लेस्ट देन से क्या फर्क पड़ेगा लेस्ट देन इक्वेल तूस और गड़तन इक्वेल तूसे है देखिए इस से मान लीजिए आपके पास कोई कोश्चन आया आपने उसको फैक्टराइज बगएरा किया और मान लो आपके पास कुछ ऐसा आगी तो देखेंगे इसको हम कैसे हैंडल करेंगे हम जब यहां पर हम कोश्चन में पहुंच आते हैं हम क्या करते हैं सब कुछ बैसे कब ऐसी रहेगा पस अंसर लिखते हुए चेंज आएगा बस फैक्टर्स को आफ इक्वल टू जीरो करेंगे नंबर लाइन पर मार्क करेंगे फोर वाले फैक्टर ऐसे पहुंच गए फोर वाले की पावर क्या ओड है साइड चेंज करके आगे बढ़ेंगे तीन वाले फैक्टर की पावर क्या है एक और एक दो इवन है तो बिना साइड चेंज के आगे बढ़ेंगे तो वाले factor की power क्या है इवन है बिना side change के आगे बढ़ेंगे इसने बोला था greater than equal to चीए greater than equal to चीए तो बैटा greater than equal to में क्या करेंगे 0 से बड़ा चाहिए greater than है तो above the x-axis ये वाला mark होगा लेकिन साथ में मैंने बोला था जब equal to लग जाए तो उस value को भी ले लो x की जो सिर्फ और सिर्फ numerator से आई है बैटा numerator से कुन सी value आई तीन में से तो 2, 3, 4 कुन सी आई है इन में से numerator से 2 2 2 value आई है वाहां से है न तो मैंने बोला था कि जो सिर्फ और सिर्फ numerator से आई है ऐसा नहीं है कि जो numerator से भी आई denominator से भी 3 उपर से भी आया नीचे से भी नहीं जो सिर्फ और सिर्फ numerator से आई हो वो ये value है 2 तो बैटा एक तो ये greater than ने तो उपर वाला mark करवा दिया और equal to की बज़े से हमने 2 को और mark कर दिया तो 2 value अलग से जुड़ जाएगी है तो से इंफिनिंटी हो गया और साथ में अलग से एक टू वैल्यू और जुड़ गई लाते हैं ये answer हो गया तो मतलब समझ गए जो उपर वाले factor से आई हो सिर्फ उस value को अपने answer में जोड़ दिया गरे अलग से लिख लीजिए हो जैसे कि इसमें denominator में x-3 नहीं दिया होता हां तो भी को बिभी कर लेत fいsafran the denominator में नहीं को ठोटा लेकिन उपर में दिया होता तो तो हम भीलिव भीले जे ए छोटी चोटी बात ने हैं पाट दिहाना थारे बड़की कानि बढ़िक झेश고 कि एका से से नहुड़ कि fragen हैंका कि की अक पिरो एक बबदारिजड creatives युच कि बब चाओ से से सी अे ली झासा अ र हुआपयद हो पना Carneट माई बड्रा है इव ब हम बडिए हएर बड्रा कि जयन बड्रा मुह और थीर तो और देखें बटागे अच्छा आप लोग जो है ये बात साथ समझते होंगे जैसे एक्स की वैल्यू अगर दो से तीन तक है तो क्या लिखते हैं इसके लिए हम तू कॉमा थरी ऐसे इसका मतलब है ये एक सेट है जिसके जिसमें तो और थरी के बीच की वैल्यू रखी होगी है अगर मैं बोलूँ कि ऐसे है तो इसका मतलब क्या हुआ पिटा कि तू को भी ले लिया गया है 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 ना तो इनका भी थोड़ा ध्यान रखेंगे जैसे मानली जो मैंने ऐसे लिखा तो मतलब एक सब्सक्राइब अगर मानली ये मेरे पास लिखा हुआ है ऐसे एकस दो से बड़ा है तो बटा दो से बड़ा तो कहां तक जाएगा इन्फिनिल्टी तक ऐसे मैंने लिखा एकस ग्रेट दन इकुल टू तो दो या दो से बड़ा दो भी लिया सकता है तो ऐसे मैंने लिखा अगर एकस दो से चोटा है तो मतलब दो से चोटा कहां तर जा सकता है बटा माइनस इंफिनिल्टी तर तो समझ गई है ये सेट कैसे लिखे जाते हैं वे ले लगते ही को इनलुट अबक मुर्टेट का एं कहता है बड़ान वालुकित से लगालव को फिर नहीं क्लू़ुक्त और basin क्याक्स प्वोटे इसमॉल ब्रेकेट को ना करना हो तो घ्या इंफानाइट का फिक्स है हमेशा उपन ब्राकेट ही मतलगा ही लगेगा क्योंकि इतना बड़ा होता है उसका हम कभी एक्जक्ली इंतुरूट करी नहीं सकते हैं बहां सिर्फ एंड कर सकते हैं कि अनिकेश मतलग इतना बाती है व्रेश और सकते हैं जाना बाती हैंakah कि मतलेौट कर देंट अज्फ दथ कि अना भी म मतलगा ही एक जा बड़ा ही और सकते हैं और सकते हैं और सजो आपने अभी कर ली ब्रैकेट लगाया था वह अगर बस एक वैल्यू को इंक्लूट करना हो तब लगाते हैं हाँ जब इंडिविजॉल वैल्यू इसको लेना हो जैसे माली एक्स की वैल्यू तो थ्री फॉर रखनी है तो बटा कर ली ब्रैसिस में रखनी है एक्स की अगर पूरा इंट्रवल लिया जाता है मालों दो से तीन का पूरा इंट्रवल लंद भीच की सारी वैल्यू तब यह वाले यूज होते हैं क्यों नेन ग्यूज हो फेल शाए ऐगे से आधे इससर ऑफिस्व लिक्ली हूँ आशे तो को आदकि यी ते जनग यहां प्योदले एच चही नṬया रे एंप अ कर थे जब मरा हिंसागा यह जा है हुड़ के अपना गुछ। कर दो कर दो तो टो हुआ हुआницane कंदग cynता explains झाल बुल झाल टे दिल सेफ लिफ बना थार प्रोब्रा करें जिला दिल्दाइब कर बार फूर कर दो खंदार कर दो प्रेश बना, तो जिल सकतार दंख प्रेशार कर दो एंख लुड़ार कर दो लिफ लिए लिए लागा है लिख लिया है सब नब आगे चले तक केसर का रहा है हुए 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 है एक वस्टन देता हमें वस्टन देता हमें झाल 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 मेरे पास कोश्चन है वह यह एक्स अपोन एक्स प्लस फ्री और लेस देन वन अपोन एक्स माइनस इसको शॉल्ब कीचिए झाल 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 पहल कंश झाल मान लीजे कभी ये quadratic आ जाए एक ये quadratic आ गई मैंने बोला था जब कोई quadratic factorize ना उपाए आप उसका d check करें आपने इसका d check किया तो negative निकला इसका d check किया तो positive निकला इसका a positive था इसका भी a positive था तो मैंने क्या बोला था a positive और d negative i तो ignore करें इसे तो आप ignore कर देंगे लेकिन उसको ignore नहीं कर सकते बिटा बोटो बची रह जाए तो अब मैं बताता हूँ कि जब आप से quadratic factorize ना उपाए लेकिन d d भी positive रहे तो d positive है मतलब इस quadratic का कोई ना कोई root है सही बात है और d अगर इस quadratic को अलग से रख लें अपने पास इसका जब कोई root है और हम factorize नहीं कर पा रहे हैं तो root हम उससे निकाल सकते हैं क्या quadratic formula से तो दो root आ रहे हैं यहां plus लेकर गए यहां minus जब किसी के आपको roots पता हो के alpha बीटा है तो आप उसको ऐसे लिख लेते हैं क्या उस quadratic को इसका मतलब यह question में इस quadratic की दिएगा हम क्या लिख सकते हैं एक्स माइनस पहला वाला रूप इंटो एक्स माइनस दूसरा वाला रूप लेस देन जी रूप नंबर लाइन बेर मार्क कर लेंगे दोनों कि यह चीए यह लेस देन समझगे question को कैसे handle करेंगे जब कोई quadratic factorize नहीं हो पाती हम उसका d check करते हैं d negative a positive हुआ तो ignore d negative नहीं हुआ d positive हुआ तो फिर हम जबरदस्ती ऐसे factorize करेंगे quadratic formula से अब try किज़े झाल चीए जब डियुक्व skakar कि आ रहरे कर दो सनंसी ख अजने कि अ अटतेा हो अटсьग भूमादी just कि अब बालओए sow नटसर दिता अज़र में छोग जाइब झालोब को अ पिता है, उंग जड़की स्वाइब खाइब कि अज़ एलोगई और कर देंगा जड़ता है, उति उलोगँ एलोगई में प्रिछंग की अज़िशन कि अबड़ एलोगई एलोगोगगे, इस वान को अबसे साखशवा मत कर माता है, कि चम्काइका region 24 आप łama को लेंग चुम आप खिलिए को लुर प्रॉंगजब कि जिल नहाद एक सकती है ו मैं झालाा हुँ कि युम झिछाने टुम है उलियकि बांट को द Freunde the ुम मैंत., हर भाम जाक लेंग है जिससे नहीं हो रहा हूं उसे मैं करके दिखा देता हूं सब को एक तरफ लाएंगे फिर नीचे लेकर सब को मर्ज करके सिंगल बनाएंगे एकस स्कॉर माइनस 3 एकस माइनस 3 अपोन एकस प्लस 3 एकस माइनस 2 ऐसे हो गए बिटा नीचे बाला तो ओल्रेटी फैक्टराइज है उपरवाले को मैं फैक्टराइज करने गया नहीं हो पारा रहा मैं इसका डी चेक किया तो पॉजडिव था तो इग्नॉर भी नहीं कर सकते तो हम आपकोडिक पॉर्मला से इसके फैक्टर लेके हूंगा क्वाडिक फोर्मला विसमें लगांगा तो यह हो जाएगा आई हो गया उन्मो प्लस बारा इकेस पर लेकर गये हम लोग है अगया बटाइस सब को जीरो करेंगे तो चार वाली वायंगे यहां से कि यहां से क्यासित चोटी माइनस थी रहेंगी वैल्यू देख लेते हैं लगभा कितनी दे रहा है रूट वन्टीवन लगभा कितना होग्या पॉर पॉंट सम्थिंग माइनस तो माइनस के बन पॉइंट संथिंग अपॉण 2 मतलब माइनस 0.0 पॉइंट संथिंग यह वाला है कि चार तीन साथ सेवन पॉइंट संथिक अपॉण 2 तो यह सबसे बड़ा हो गया लगबगे वाल्यू देखें मैंने कि यहां यह वाल्यू और फिर यहां पे हो गई two सबकी पावर, चारों की ही पावर बिटा one one eight है तो मतलब सभी पर side change हो गई ऐसे और यहां पर क्या था बिटा less than था less than था मतलब less than था मतलब नीचे वाला यह और यह equal to भी है बिटा इकॉल to लगा हुआ क्या है हमारे पास क्या हो गया है हमारे पास और यहां से यहां से जो यूनियन इसको देखें ये दो से शुरू हुआ और थ्री प्लस रूट 21 वाइट ऐसे यह बटा हमारा फाइंडल एंसर होते हैं को दिक्कत हो तो मुझे बताती जो अच्छा लग्की वहिया बोल रहे हैं कि आपने वैल्यू कैसे पुट्टी नंबर लाइन पर यह बात ऐसी है मैंने बोला था ना कि लगबगे वैल्यू देखी जाए रूट 21 है तो रूट 21 जो है मेरे पास रूट 16 का रूट के आपता है चार तो 21 का रूट हो गया चार फोर पॉइंट सम्थिंग माइनस बाइन सब्सक्राइब कर लिए तो मैंने जीरो पॉइंट सम्थिंग माइनस तरी के बाद आता है दो से पहले आता है इस तरह मैंने लगबग में वैल्यू देख ली थी तो कि अच्छ पूर्च कि है कि में अच्छ पिर देश्ट पूर्च कि अच्छ जायदा पाइगा फिस आप इस आप इस तो यहां से शायद आपको यह बी किलिए हुआ होगा कि जब यह जहाई प्राइब लब किसी क्वाद्रेटिक क्या फैक्टर नहीं होते हो पाते हैं उसका D check किया जाता गी नेगरीटिव आने पे लाते है तो पॉजर्टिव और से करके लाते हैं आ beauty लीए कि यह पूचना था फी जैसे कि दोनों क्वाद्रिटिक हैं इसको जोर्फ और दी नेगेटिव है तो दोनों इग्नोर हो गई दोनों फिर कैसे करेंगे हैं बताता हूं बटा पहले इसको नोट कर लेने तो हैं कर लिया बटा सभीने नोट यह सामने वाला सोलीशन यह सब्सक्राइब कि देखिए मान लो कि यह जो दो लिखे हुए हैं यह को अब यह को आप इग्नोर का मतलब उससे दीगा वन कोट हो कि है तो कैसा दिखेगा आपको ऐसे बन लेस्टन जीरो दिखेगा न बचा हुआ सही बात है नहीं बच नहीं बचे गए नहीं तो ऐसे केस में मैं यहां लिखना चाहता हूं कि वैन वैरियेबल कि दिश एप्पियर कि वाइन स्वाल्विंग एक्वेशन और इनक्वेशन यह इनक्वेशन कि बात नहीं है जन्रल बात है किसी एकवेशन को सॉल्व कर रहे है वर आपने देखा कि ये क्या हो गया वैनिस हो गया है तो अब आप क्या करेंगे अगर यह वैनिस हो गया आपके पास तो आप इस time पे जो है कि यह देखेंगे कि जो बची हुई condition है जैसे हमाँ 1 less than 0 बच रहागा दा जो बची हुई condition है बीना वैरीबल के तो remaining condition is true then answer is x belongs to r वतब variable की value r और जो otherwise अगर जो remaining condition है वो false है then answer is x belongs to 5 मतलब अगर आपका variable खतम हो गया चाहिए इग्नोर ओके हुआ है कुछ भी ओके हुआ तो यह देखें जो बचा हुआ है जो constants बचे वो जो condition लिखी हुई बची वो true है या false अगर वो true बची है फाइनल लास्ट कंडिशन तो आप सीधे लिखने के जो इसका variable था इस question का उसकी value all real numbers आएगी अगर जो कंडिशन बची वो फॉल्स है जैसे यहां वन लेस देन जीरो था वन लेस देन जीरो तो फॉल्स है तो सीधे एंसर लिखने के लेक्स की कोई value नहीं आपाएगी मतलब हमारा variable belongs to five हो जाएगा मतलब नो सुल्यूशन चेक है जाएगा था वह स्काइब को कभी किसी एक्वेशन या इनेक्वेटी को सौल्व करते हों पूरा वारीबल खताम हो जाए तो क्या अंसर लिखना वह से डिपंड करता है कि अब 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 कोई दिक्कत हो तो आप मुझे बता सकते हैं यह यह मतलब अब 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 आप अब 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 लिए वह जो आपने लिए पिछली पिछली कि बात कर रहें किया यह सब कि अब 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 लोगे यह सब अब को फोर्मूला दिहान वह वाला एरिया वाला अब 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 कि अब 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 वह जाएं अब अब यह जाएं और यह ज्यादा बढ़ा काम बच्छा पिटा देखो तुसे यह बात यह तो अब आपके तो भी आएगा मुझे नहीं पता थ्री था गया तो थ्री थ्री क्यूब मैं और जी माइनस ए प्लस बी प्लस सी थ्री स्क्वार और प्लस ए बी प्लस बीसी प्लस सी ए 3 और माइनस ए बी सी तो बेटा वस यहां सम अप्रूट रख दो लाके यहां दो दो के प्रोड़ेट का सम और यहां तीनों का प्रोड़ेट रख दो चीक है तो यही तो क्यों भी के तो ठीक है तो ठीक है बेटा फिर आज जो है क्लास को यहीं खत्म करते हैं ना और बाकी फिर नेक्स क्लास में पढ़ेंगे एक्शुली बेटा यह जो इने एक्विलिटी है ना ध्यान रखना आज यहाइन आज का लेक्ट्र चयाद ही कोई ऐसा लेक्ट्र उतिसमा अज का लेक्ट्र ना होगा वागी क्वार्टरिंट में हर जगह यह यूज होगँ और कि वर 12 के चैप्टर वक्रह्में तो आसा को चप्टर ही नहीं जिसमें यूजना इसलिए बढ़ा इंपोर्टन्ट हो झाल झाल करना झाल